Hello everybody, welcome to mid life holidays. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं विंटर सीज़न स्टार्ट हो गया है और मनाली बर्फ़ की सफ़ेद चादर से ढकना शुरू हो चुका है और यहाँ पर न्यू ईयर की सेलिब्रेशन की तैयारी भी ज़ोरों शोरों पर है और आपका मूड मनाली आने का है, लेकिन आप कंफ्यूज्ड हैं कि कौन सी बस कंपनी से आप जर्नी करें जो आपकी जर्नी यादगार रहे। तो ये वीडियो स्पेशली मैंने आप लोगों के लिए बनाया है और इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ वो कौन सी टॉप फाइव बस कंपनीज़ हैं जो बेस्ट सर्विस प्रोवाइड कराती हैं आपको दिल्ली चंडीगढ़ से मनाली के लिए। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। सो गाइज, अगर बात करें बसेस की तो सभी कंपनीज सेम बस मनाली के लिए भेजती हैं, जिनमें सभी एसी बसेस होती हैं और वॉल्वोज होती हैं। हाँ, मल्टी एक्सेल और सिंगल एक्सेल का फ़र्क होता है, बट कंफर्ट वाइज और टेक्निकल वाइज सभी गाड़ियाँ एक सी होती हैं। बट किसी भी कंपनी को बेस्ट बनाती है उसका मेंटेनेंस और स्टाफ का बिहेवियर। सो इसके बेस पर हम लोगों ने आपके लिए ये वीडियो बनाया है ताकि आपका प्रॉब्लम हम सॉल्व कर दें। सो गाइज, हम लोग जैसे कि पैकेजेस में लोगों को मनाली भेजते हैं तो उसके बेस पर हमने अपने कस्टमर्स का रिव्यू लिया और उन्होंने बसेस के बारे में जानकारी दी, जिस बेस पर आज हमने ये वीडियो बनाया है। तो शुरू करते हैं नंबर वन से। नंबर वन पर आता है सिटी लैंड ट्रेवल्स। जी हाँ, city land travels Delhi Chandigarh से मनाली के लिए सबसे पुरानी बसेस में से एक है। बसेस कंपनी पुरानी है बट बसेस सारी नई हैं और मेंटेनेंस सबसे बेस्ट रहा है। स्टाफ का बिहेवियर अच्छा है, इस वजह से हमने इसको फर्स्ट रैंक पर रखा है। बाकी अगर आप दूसरी ट्रैवल कंपनी से कंपेयर करेंगे तो इस बस का कॉस्ट भी काफ़ी ठीक है और बाकी कंपनी से लगभग थ्री हंड्रेड रुपीज़ लेस रहता है। कंफर्ट वाइज और बिहेवियर वाइज सबसे अच्छा है। तो इनकी लगभग आठ से बारह बसेस मनाली के लिए चलती है। अगर ज़्यादा क्राउड है तो बारह बसेस चलती हैं, कम क्राउड है तो आठ बस चलती हैं। तो अगर आप लोगों को मनाली आने के लिए टिकट बुक करना है तो सबसे पहली आपकी चॉइस सिटी लैंड ट्रेवल्स होनी चाहिए। Number two, so guys number two पर आता है जिंग बसेस। जी हाँ, जिंग बस एक मल्टीनेशनल कंपनी है, तो आप समझ सकते हैं कि थोड़ा इन पर फ़र्क नहीं पड़ता अगर लोग इनका रिव्यू अच्छा ना दे तो। तो हमारे कस्टमर्स ने सिर्फ स्टाफ के बिहेवियर को लेकर थोड़ा सा ऑब्जेक्शन किया, बाकी बसेस बहुत अच्छी हैं, इसीलिए मैंने आपको ये नंबर टू पर सजेस्ट की है। जी हाँ, नंबर टू पर इसलिए सजेस्ट की है क्योंकि बसेस बहुत अच्छी हैं, कंफर्ट वाइज आपको बहुत मज़ा आएगा। तो अगर आप लोग अच्छी जर्नी करना चाहते हैं तो नंबर टू पर आप टिकट बुक कर रहे हैं तो जिंग बसेस में कीजिए। इनका कॉस्ट थोड़ा सा सिटी लैंड से ज़्यादा होगा बट फैसिलिटीज़ सेम होंगी। तो अगर आप लोग मनाली आना चाहते हैं और आपको सिटी लैंड ट्रेवल्स में टिकट नहीं मिल पा रहा तो आप जिंग बस में ट्राई कर सकते हैं। Number three.
सो गाइज नंबर थ्री पर आता है रियो इंडिया ट्रेवल्स। जी हाँ, रियो इंडिया ट्रेवल्स की भी लगभग छः से आठ बस मनाली के लिए दिल्ली से चलती हैं जो चंडीगढ़ के रास्ते आती हैं। सो रियो बसेस की भी काफ़ी अच्छी सर्विसेज हैं और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो प्राइस आपको मिलेगा रियो का ही मिलेगा। हाँ, कंफर्ट वाइज ये सिटी लैंड और जिंग बस के जैसा ही है, स्टाफ का बिहेवियर भी लगभग सेम है, लेकिन थोड़ा सा कॉस्ट आपको ज़्यादा देना पड़ेगा। तो अगर आप लोगों का सिटी लैंड्स और जिंग बस में टिकट नहीं हो पा रहा तो नंबर थ्री पर आप रियो इंडिया ट्रेवल्स की बस को बुक कर सकते हैं। इनका रिव्यू भी काफ़ी अच्छा मिला है और गाड़ी का मेंटेनेंस अच्छा है, साफ़ सफाई भी अच्छी है। Number four, so guys number four पर आता है इंटरसिटी स्मार्ट बसेस। जी हाँ, काफ़ी अच्छी बसेस हैं और मल्टीनेशनल कंपनी होने की वजह से ये सर्विस आपको भी बहुत पसंद आएगी। सो, अगर आप लोगों का टिकट ऊपर दिए गए चारों कंपनीज में से नहीं हो पाता तो आप इंटरसिटी स्मार्ट बसेस को चुन सकते हैं। इनकी सर्विसेज काफ़ी अच्छी होती हैं। थोड़ा सा साफ़ सफाई को लेकर इशू हो सकता है, बट सर्विस को लेकर और स्टाफ बिहेवियर को लेकर काफ़ी अच्छी सर्विसेज ये प्रोवाइड करते हैं। बसेस भी काफ़ी अच्छी हैं और कोई शिकायत नहीं है। तो अगर आप लोग नंबर फोर पर टिकट बुक करना चाहते हैं तो इंटरसिटी स्मार्ट बसेस आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। अब हम बात करने वाले हैं लास्ट ऑप्शन पर। जी हाँ, ये है नंबर फाइव। नंबर फाइव पर आता है लक्ष्मी हॉलीडेज। जी हाँ, लक्ष्मी हॉलीडेज भी काफ़ी अच्छी bus services हैं जो आपको मनाली के लिए मिल जाएंगी। लक्ष्मी हॉलीडेज़ की भी काफ़ी बसेस हैं और इनका रिव्यू भी काफ़ी अच्छा रहा है, बस थोड़ा एवरेज है इसलिए मैंने फाइव पर रखा है। दोस्तों, हमारे पास काफ़ी bus services थी जिनमें से हमें टॉप फाइव निकालनी थी, तो ये हमारे लिए काफ़ी बड़ा चैलेंज था। तो नंबर फाइव पर ये लक्ष्मी हॉलीडेज़ का होना भी इसके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि थर्टी बसेस में से केवल टॉप फाइव में आ जाना लक्ष्मी हॉलीडेज़ के लिए भी काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप लोग लक्ष्मी हॉलीडेज़ से टिकट कराते हैं तो आपको भी कोई शिकायत नहीं आएगी। बसेस सर्विसेज अच्छी हैं, कोई आपको ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगी। और बाकी कैब इंडिया ट्रेवल्स जैसी आने वाली कंपनी भी यहाँ पर अच्छी हैं, शुभम हॉलीडेज़ भी अच्छा है। अगर आपको टॉप फाइव में से चांस नहीं मिलता तो आप कैब इंडिया ट्रेवल्स और शुभम हॉलीडेज़ में भी टिकट बुक करा सकते हैं। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। और दोस्तों, वीडियो बनाने के लिए हमने बहुत मेहनत की है, इसमें लगभग 40 टू 50 कस्टमर्स का रिव्यू रहा है। तो thanks to all those people जिन्होंने हमारी हेल्प की है इस वीडियो को बनाने में। सो गाइज, अगर आप लोगों को भी मनाली आना है और आप लोग भी टिकट बुक करना चाहते हैं तो दी गई पांच कंपनीज में से किसी का भी आप टिकट बुक कर सकते हैं। ये पांचों आपको निराश नहीं करेगी। धन्यवाद।